Daksh academy Ladwa YouTube channel में बच्चों आपका स्वागत है। आज का जो बच्चों हमारा सेशन रहेगा वो reasoning में analogy यानी कि सादृश्यता रहेगा। इसमें बच्चों हम एक mock test करेंगे जिसमें 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे विद explanation, और 4 टाइप्स जो हैं बच्चों हम इसमें यहाँ पे कवर अप करेंगे। ओके, तो आप बच्चों इस सेशन का बहुत अच्छे तरीके से बेनिफिट ले सकते हो जब आप साथ साथ हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देने की कोशिश करेंगे और लास्ट में अपना स्कोर भी मैच करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बच्चों हमने एक telegram चैनल का लिंक दिया है, वहां से आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। So all the best, let's start. First question देखते हैं बच्चों क्या आंसर बनता है। देखिएगा बहुत ही ईजी है। अगर आप देख रहे होंगे बच्चों ये नंबर सारे के सारे कैसे हैं, स्क्वेयर्स हैं। तो ये स्क्वेयर्स किसका बच्चों देखिएगा, 10 का स्क्वेयर, 11 स्क्वेयर, 12 स्क्वेयर। ओके, तो नेक्स्ट क्या आएगा बच्चों यहाँ पे देखिएगा 13 का स्क्वेयर, और 13 का स्क्वेयर कितना होता है बच्चों, 169। ओके, यानी कि ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। तो आपने क्या करना बच्चों, इनकी रिलेशन अच्छे से बनानी है। ओके, जैसी रिलेशन इनकी बनेगी वैसी रिलेशन आपने यहाँ पे अप्लाई करनी है। तो आप एक बार रिलेशन को अच्छे से पकड़ पाए तो इसके क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगे। और बच्चों एक बात और ध्यान रखना, जो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं उनमें कई बार 1 से 2 या 2 से 3 टाइप भी हम एक ही उसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। देखिएगा सेकंड क्वेश्चन से और क्लियर होगा। अगर आप देख रहे हो बच्चों यहाँ पे 3 से डिवाइड करने से 21 आ जाता है, तो बताइएगा अगर हम 27 को 3 से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है। यस, दीजिएगा अपना आंसर, बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन हो गया बी, यानी कि 9 आंसर आ जाएगा। ओके, एक दूसरा जो मैंने अभी आपको बताया था बच्चों, दूसरे टाइप से भी हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ से इस नंबर को हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तब हमारे पास आ जाता है 63। ऐसे ही यहाँ पे क्या नंबर होगा बच्चों जिसको हम 3 से मल्टीप्लाई करें और 27 आ जाए, तो ऑब्वियसली बच्चों आपका आंसर यहाँ से भी 9 बनता है। तो बस आपने ध्यान रखना है, रिलेशन या तो आप ऐसे बनाएंगे, ओके, या फिर रिलेशन आप ऐसे बनाएंगे। Is that clear? तो रिलेशन का ध्यान रख लेना, जितने अच्छे से रिलेशन बना पाए उतने अच्छे से आप क्वेश्चन कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, देखिए क्या आंसर बनता है। यस बताइएगा। अब ऑब्वियसली यहाँ से नज़र आ रहा है आपको बच्चों, जो सेकंड नंबर है वो फर्स्ट का स्क्वायर है। 25 का जो स्क्वायर होता है बच्चों कितना होता है, 625। तो यहाँ से देखिएगा तो इसका मतलब ये भी 35 का स्क्वायर आएगा, और 35 का जो स्क्वायर होगा बच्चों बताइए क्या बनता है। वैसे तो बच्चों हमने एक वीडियो डाली हुई है जिसमें लास्ट में 5 होता है, उन नंबर्स का स्क्वायर कैसे फाइंड आउट करें, लेकिन थोड़ा सा बता दें जिन नंबर का लास्ट में 5 आता है बच्चों यहाँ से देखिएगा, तो आपने क्या करना, जैसे 3 है ना तो इसको 4 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि उससे नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, तो वो कितना आया बच्चों देखिएगा 12 आया, और ट्वें-, जो 5 होता है उसकी जगह पे यहाँ पे लिख जाएगा हम 25। ओके, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। क्लियर है पॉइंट? देखिएगा अब जैसे मान लीजिएगा 65 का आपने स्क्वायर फाइंड आउट करना है, ओके, तो 6 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, बताइए क्या आएगा, 42, और लास्ट में कितना लिखा जाएगा बच्चों 25। तो ये कितना आ जाएगा बच्चों 42 25। Is that clear? तो इस तरह से आप इनका स्क्वायर भी फाइंड आउट कर सकते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर। देखिएगा इनमें सबसे पहले बच्चों हमें देखना होता है गैप। तो यहाँ पे कितना गैप आया बच्चों देखिएगा एटीन है। तो इसी तरह से एटीन में एटीन को प्लस करेंगे तो कितना बनता है बच्चों थर्टी सिक्स। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। Is that clear? चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं। यस, अब थोड़ा थोड़ा लेवल बच्चों बढ़ाना स्टार्ट करेंगे हम क्वेश्चंस का। देखिएगा ज़रा, अब यहाँ पे देखिए बच्चों सिक्सटी सिक्स है और एट की अगर हम रिलेशन की बात करें तो सिक्सटी सिक्स में एट की रिलेशन कुछ ऐसी सीधी नहीं बनती। लेकिन बच्चों एट का स्क्वायर कितना होता है बताइए, सिक्सटी फोर होता है। तो उसमें हमने टू प्लस कर दिया तो कितना आया बच्चों हमारा सिक्सटी सिक्स आया। यानी कि जो नंबर है उसके स्क्वायर में हम टू को ऐड कर देंगे तो हमारे पास ये सेकंड नंबर आ जाता है। ओके, आई थिंक क्लियर होगा। तो बताइए यहाँ पे कौन सा नंबर होगा जिसका हम स्क्वायर करें और उसमें टू ऐड करें। ओके, स्क्वायर करें और उसमें टू ऐड करें तो थर्टी एट आ जाता है। तो यहाँ से थोड़ी सी आप ऑप्शंस की हेल्प ले सकते हैं। टू का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, फोर में टू ऐड करने से नहीं होता। बी ऑप्शन देखते हैं बच्चों, सिक्स में सिक्स का स्क्वायर कितना थर्टी सिक्स, उसमें टू ऐड करने से थर्टी एट आ जाता है। तो इसका मतलब ये नंबर होगा हमारा six square. I think clear. तो ऑप्शंस की भी आप हेल्प लेते चलें। नेक्स्ट देखते हैं। देखिएगा बच्चों इनकी रिलेशन की अगर हम बात करें तो क्या रिलेशन बनती है। अगर बच्चों हम इसमें गैप देखते हैं तो गैप कितने का सेवन का। तो इसमें गैप देखते हैं सेवन प्लस करके तो इलेवन आ रहा है, इलेवन में सेवन प्लस किया तो एटीन, तो एटीन ऑप्शन में नहीं है, तो ये हमारा नहीं इसमें लगेगा ऑपरेशन। ओके, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। अब यहाँ देखिएगा सिक्स की और जो थर्टीन की रिलेशन है उसको थोड़ा सा हम इस तरीके से करते हैं, सिक्स टू जो ट्वेल्व प्लस में वन। अब देखिएगा यही इस पर अप्लाई कीजिएगा तो इलेवन इंटू में टू और प्लस में वन, बताइए क्या बनता है। यस, इलेवन को टू से मल्टीप्लाई किया और उसमें प्लस वन किया तो बताइए आपका आंसर क्या आएगा। बिल्कुल ठीक, ऑप्शन हो जाएगा सी। ओके, नेक्स्ट देखिएगा यानी ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, यस बनाइएगा रिलेशन क्या बनती है। अब यहाँ देखो बच्चों ये मल्टीप्लाई थ्री करके थर्टी सिक्स आ रहा है, तो यहाँ पे देखो बच्चों वन बाई थ्री है। अगर हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या बनता है, थ्री से थ्री कैंसिल, बताइएगा ऑप्शन क्या आया आपका आंसर। यस बिल्कुल ठीक, ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। अब twenty seven, one twenty five, sixty four, देखिएगा किस तरह के नंबर है बच्चों। ऑब्वियसली आपको नज़र आ रहा होगा जो ट्वेंटी सेवन है वो थ्री स्क्वायर है और वन ट्वेंटी फाइव जो है बच्चों ये फाइव का स्क्वायर है। इसी तरह से देखिएगा, देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, इन नंबर्स को ज़रा ध्यान से देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देख रहे हो बच्चों ट्वेंटी सेवन जो है वो थ्री का क्यूब है और जो वन ट्वेंटी फाइव है ये फाइव का क्यूब है, क्लियर है। और ये जो सिक्सटी फोर है बच्चों ये एट का स्क्वायर भी होता है और फोर का क्यूब भी होता है, क्लियर है। तो अब देखिएगा इन दोनों में डिफरेंस कितने का, टू का है। तो फोर से आगे डिफरेंस क्या है बच्चों देखिएगा, टू अगर हम इसमें प्लस करते हैं सिक्स, और सिक्स का क्यूब क्या बनता है बच्चों देखिएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन बनता है, यानी कि ऑप्शन बी आ जाएगा। तो मैंने बच्चों बोला हुआ है आपको थर्टी तक तो स्क्वायर याद कर लो अच्छे से, ओके, और फिफ्टीन तक क्यूब याद कर लो अच्छे से, क्लियर है। तो थर्टी तक स्क्वायर और फिफ्टीन तक क्यूब अच्छे से याद कर लो, आपकी reasoning बहुत ईजी हो जाएगी। Is that clear? Next देखते हैं, बताइए कि ऑप्शन बनता है। अब यहाँ पे देख रहे होंगे बच्चों आप ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस है इसके अंदर। अगर हम ट्वेंटी फाइव के डिफरेंस इसमें भी करके देखें तो सेवन में ट्वेंटी फाइव प्लस करते हैं तो बच्चों कितना बनता है, थर्टी टू, ऑप्शन नहीं है। कुछ और देखते हैं। अब यहाँ पे जब कभी ऐसा रिलेशन आए तो हम देखते हैं बच्चों यहाँ पे फाइव का स्क्वायर कर लेते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव और फाइव ही उसमें ऐड कर देते हैं, ओके। कितना आया बच्चों देखिएगा, थर्टी आ गया। फाइव का स्क्वायर किया और उसमें फाइव ही ऐड कर दिया, थर्टी आया। अब देखते हैं क्या वो सेवन पे अप्लाई होता है। तो सेवन का स्क्वायर करते हैं बच्चों और सेवन ही हम इसमें ऐड करते हैं, बताओ इसका आंसर क्या बनेगा। तो सेवन का स्क्वायर कितना बना बच्चों, फोर्टी फाइव, फोर्टी नाइन, उसमें हमने सेवन को ऐड कर दिया तो कितना आया बच्चों, फिफ्टी सिक्स, बिल्कुल ठीक, यानी कि आपका ऑप्शन हो गया यहाँ से डी। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, देखिएगा इनकी रिलेशन देखिएगा। अभी मैंने आपको बताया था बच्चों फिफ्टीन तक आपके क्यूब याद होने चाहिए, ठीक है ना, क्यूब। तो इसका मतलब क्या देखिए इलेवन का क्यूब कितना बनता है, इलेवन का क्यूब ऑब्वियसली ग्यारह सौ तेरह सौ इकतीस बनता है, यानी कि जो सेकंड नंबर है वो फर्स्ट का क्यूब है। तो बताइएगा नाइन का क्यूब क्या बनेगा, यस, तो नाइन को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों ये बनता है ऑप्शन सी, यानी कि seven twenty nine. Is that clear? चलिएगा अब ये टाइप टू है बच्चों देखिएगा, क्लियर। अब यहाँ पे हमने देखना है जो इन दोनों की रिलेशन होगी वही हमने यहाँ पे इन दोनों की रिलेशन बनानी है। तो बताइएगा पहले दोनों के रिलेशन में क्या आएगा, समय और घड़ी की क्या रिलेशन है बच्चों। देखिए समय को हम घड़ी में देखते हैं, क्या रिलेशन है बच्चों, समय को हम घड़ी में देखते हैं। तो बताइए ताप यानी कि टेम्परेचर को हम किसमें देखते हैं, बैरोमीटर, लैक्टोमीटर, थर्मामीटर और बुखार। यस बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन है सी। तो आप यहाँ पे थर्मामीटर का ऑप्शन लगाएंगे, option number C. Okay next देखिएगा शांति और युद्ध कैसे रिलेशन है बच्चों इनमें देखिएगा, इनमें विपरीत रिलेशन है, कैसी है, विपरीत। तो बताइए सृजन का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का निर्माण करना। ओके सारे आंसर आपने ऐसे नहीं देने, आप ऑप्शंस की भी हेल्प लेंगे ना इसमें। तो सृजन का मतलब होता है बच्चों किसी चीज़ का निर्माण करना। तो निर्माण का उल्टा बताइए क्या होगा, विनाश होगा, मृत्यु होगी, शांति या निर्माण।
यस बताइएगा। ऑप्शन बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन हो जाएगा ए, यानी कि सृजन का जो विपरीत होगा बच्चों वो क्या होगा? विनाश। Is that clear? चलिएगा अब देखिएगा इनकी रिलेशन क्या बनती है। घोड़े की और हिन हिनाने की क्या रिलेशन है बच्चों? तो घोड़ा जो है वो हिन हिनाता है, तो बिल्ली बताइए बच्चों क्या आएगा? यस, बिल्ली क्या करती है? घिघियाने आती है, बिलबिलाना, मिमियाना या फिर म्याऊं म्याऊं। ऑब्वियसली बहुत ईजी, ऑप्शन डी हो जाएगा म्याऊं म्याऊं। अब देखिएगा रात और दिन की कैसी रिलेशन है बच्चों? कैसी रिलेशन है? विपरीत रिलेशन है। कैसी है? विपरीत रिलेशन है। तो ऊर्ध्व का मतलब थोड़ा समझ लीजिएगा, ऊर्ध्व का मतलब होता है वर्टिकल। क्या होता है बच्चों? वर्टिकल, ठीक है। तो इसका जो बनेगा हमारा वो बनेगा क्षैतिज, यानी कि हॉरिजॉन्टल, यानी कि इसका ऑप्शन आ जाएगा बी। कई बार थोड़े से मुश्किल वर्ड भी बच्चों आपके पास डल जाते हैं, तो एग्जामिनर डाल देता है तो सभी का आपको मीनिंग भी क्लियर करते चले जाएं साथ साथ। Is that clear? चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं। यस बताइएगा उसमें क्या आएगा बच्चों? चाय पत्तियाँ। अब चाय जो है बच्चों वो कहाँ से मिलती है? पत्तियों से मिलती है। तो कॉफ़ी बताओ कहाँ से मिलती है? पौधे से मिलती है, फूल से, जड़ से या बीज से? कई बार आपने देखा होगा ना बच्चों कॉफ़ी बीन्स के नाम से, ओके, देखते हैं ना कैसी सिस्टम। तो इसका मतलब क्या, कॉफ़ी कहाँ से मिलती है बच्चों? बीज से। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नष्ट करना और बनाना, बताइए कैसी रिलेशन है? विपरीत रिलेशन दोनों की। तो युद्ध का विपरीत क्या बनेगा बच्चों? देखिए मृत्यु, समृद्धि, विनाश या फिर शांति। यस बताइएगा, बिल्कुल ठीक है, आपका ऑप्शन है डी शांति। नेक्स्ट देखते हैं, बताइएगा इनके दोनों के रिलेशन। अब पुस्तक में क्या होते हैं बच्चों? देखिएगा पन्ने होते हैं। तो फूल में बताइएगा बच्चों, फूल में क्या होगा? फूल में गुलदस्ता होगा, कलियां होंगी, पंखुड़ियां होंगी या रंग होगा? यस बताइए। अब ध्यान ये रखना बच्चों, रिलेशन क्या है, पुस्तक में क्या है, पन्ने हैं ना, तो फूल में क्या आएगा बच्चों? पंखुड़ियाँ आएंगी। Is that clear? Next देखते हैं। अभी थोड़ा सा बच्चों इसमें एक चीज़ को और ध्यान रखना, अगर आपने रिलेशन ऐसे बनाई है तो दूसरे की भी रिलेशन आपकी ऐसी होनी चाहिए। मान के चलो आप ऐसे बना लेते हो इसको कि पन्ने मिलकर पुस्तक बनाते हैं, तो और इधर आपने ऐसे बना दिया कि फूल मिलकर क्या बनाते हैं, तो फूल मिलकर तो गुलदस्ता बनाएंगे ना। तो ध्यान से देख लीजिएगा बच्चों, अगर रिलेशन ऐसे है तो ऐसे ही बनाए इसमें, और अगर आप रिलेशन इस तरह से ले रहे हैं तो इसी तरीके से बनाएंगे। Is that clear? चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, शेर सिंह छोना। अब बताइए, कई बार ये मीनिंग नहीं क्लियर होते हैं तो आप थोड़ा सा ऑप्शन से अंदाज़ा लगा लीजिएगा। भी शेर सिंह छोना, यहाँ पे दे रखी है बच्चों मुर्गी, तो ऑप्शंस को रीड कर लीजिएगा, मुर्गा, सेंकना, पक्षी, चूजा। यस, अब देखिएगा अगर हम बच्चों बात करें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की बात अगर हम करें तो इसमें देखिए मुर्गी, मुर्गा, शेर, शेरनी, तो शेरनी तो यहाँ नहीं दिया है, ठीक है, ये ऑप्शन वैसे नहीं बनता, पक्षी भी वैसे नहीं बनता इसका ऑप्शन, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ पे दो ही बचते हैं हमारे पास, चूजा और मुर्गा। तो यहाँ देखिए शेर के आगे सिंह छोना दे रखा है, तो इसका मतलब मुर्गी के बच्चे की ही बात कर रहे हैं, और वो क्या होता है बच्चों, चूजा। तो कई बार कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो ऑप्शन से आप अच्छे तरीके से इसका आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा क्या बनता है बच्चों, देखिएगा भूख भोजन।
यस, भूख, भोजन, क्या रिलेशन है बच्चों इन दोनों की? भूख लगने पर हम भोजन करते हैं, तो जब थकावट होती है तो फिर क्या करते हैं? पसीना, निढाल, विश्राम या विकल्प। यस बताइएगा, बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन हुआ सी, यानी कि थकावट होने पर हम विश्राम करते हैं। नेक्स्ट देखिए बच्चों, सिर दर्द, एस्प्रिन। जो सिर दर्द की मेडिसिन होती है बच्चों उसको हम एस्प्रिन बोलते हैं, जो लेते हैं। तो मलेरिया जब होता है तो उसमें क्या मेडिसिन दी जाती है बताइए? बुखार, ठंडक, इंजेक्शन या कुनैन। बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन हो जाएगा डी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। देखिएगा भोजन, पेट, अब क्या रिलेशन है बच्चों दोनों की? यस बताइएगा। जब हम भोजन करते हैं तो वो पेट में जाता है ना, ओके, यानी कि पेट उसको ग्रहण करता है। तो इसी तरह से ईंधन की क्या रिलेशन है? ईंधन यानी कि फ्यूल, उसकी क्या रिलेशन है? वायुयान, इंजन, गाड़ी, रसोई। तो जो ईंधन है बच्चों वो किस में दिया जाता है? इंजन में। Is that clear? Engine उसको ग्रहण करता है। अब देखिएगा जल, समुद्र। यस, जल जब बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाए तो वो समुद्र बन जाता है, यानी कि विशाल, अगर हम बात करें जहाँ पे इकट्ठा जल हो रहा है तो उसको क्या बोलते हैं बच्चों? समुद्र बोलते हैं। तो इसी तरह से जहाँ बहुत ज़्यादा रेत हो तो वहाँ पे क्या होगा बच्चों? भूमि, द्वीप, लहरें, रेगिस्तान। बताइएगा। बिल्कुल ठीक, आपका ऑप्शन डी रेगिस्तान होगा। चलिएगा, बहुत अच्छा स्कोर बच्चे करते जा रहे हैं, आगे और देखते हैं। फल, केला, वीडियो के लास्ट तक देखेंगे तो आपके कंसेप्ट बिल्कुल अच्छे से क्लियर होता चला जाएगा बच्चों। अब देखिए फल, केला, क्या रिलेशन बच्चों दोनों की? यस, फल तो बहुत सारे होते हैं, उनमें से केला एक भाग है। इसी तरह से स्तनपाई का मतलब क्या होता है? जो बच्चों को फीड करते हैं उनको स्तनपाई बोलते हैं। ये that clear? तो बताइए गौरैया, सर्प, जंतु, गाय। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बच्चों गाय। नेक्स्ट देखते हैं मनुष्य, शिशु, बताइएगा। मनुष्य, शिशु, मनुष्य का छोटा रूप शिशु है, या यूँ कह लीजिए शिशु का बड़ा रूप मनुष्य है। तो इसी तरह से फूल जो है बच्चों, अगर फूल की हम बात करें तो उसका छोटा रूप क्या बनता है? कली, बीज, फल और वृक्ष। तो इसका आंसर आ जाएगा बच्चों कली, क्योंकि कली से ही फूल बनता है, शिशु से ही बड़ा होकर मनुष्य बनता है। ऐसे रिलेशन भी बना सकते हैं आप इसकी, जैसा आपको इजी लगे वैसा आप करते चलें। ओके, नेक्स्ट देखिएगा रेडियो श्रोता। यस, रेडियो को सुनने वाले होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं? श्रोता। तो फिल्म को क्या होता है बच्चों? देखने वाले होते हैं, तो अभिनेता, कैमरा, सिनेमा या दर्शक। यस, तो उनको क्या बोलेंगे बच्चों? दर्शक। बिल्कुल ठीक। अब नेक्स्ट देखते हैं बच्चों ट्वेंटी सिक्स, क्या आंसर आएगा बताइए इसका। काला और सफ़ेद, कैसे रिलेशन? विपरीत। तो सुस्त का बच्चों विपरीत क्या बनेगा? विनम्र, व्यस्त, चुस्त और दुर्बल। ऑब्वियसली बच्चों सी बनेगा, ठीक है ना। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं।
डॉक्टर मरीज, क्या रिलेशन है बच्चों देखिएगा। डॉक्टर और मरीज मरीज का कैसा रिलेशन है? तो डॉक्टर मरीज को ठीक करता है या उसकी समस्याओं को दूर करता है। वैसे ही एडवोकेट के साथ किसका रिलेशन आएगा बच्चों? कोर्ट, गवाह, जज और मुवक्किल, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, देखिएगा सड़क और गली, क्या रिलेशन है दोनों का देखिएगा। सड़क के छोटे रूप को गली बोलते हैं, तो इसी तरह से शहर के छोटे रूप को क्या बोलेंगे? राजमार्ग, गाड़ी, राज्य और कस्बा। बताइए, कस्बा इसका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट देखते हैं वर्षा छतरी। अब वर्षा और छतरी का क्या रिलेशन है बच्चों देखिएगा। वर्षा से हमें छतरी बचाती है, तो सूर्य जो है, सूर्य की किरणों से हमें कौन बचाता है? छाया, धूप का धूप चश्मा, परछाई या कूलर। यस बताइएगा, बिल्कुल ठीक, बी ऑप्शन, धूप चश्मा। नेक्स्ट देखते हैं ऊन और भेड़ का क्या रिलेशन है बच्चों। ऊन और भेड़, देखिए ऊन जो है हमें वो भेड़ से मिलती है, तो रेशम कहाँ से मिलता है बच्चों बताइएगा। साड़ी से, रस्सी से, कफन से या रेशम कीट से? यस बिल्कुल ठीक, ऑप्शन डी आपका आंसर। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं मोती हार, बताइए क्या रिलेशन। जब मोती इकट्ठे हम इकट्ठे करते हैं मोतियों को और उनको पिरोते हैं तो एक हार का रूप ले लेते हैं। उसी तरह से फूल क्या बच्चों देखिए, जब फूल मिल जाते हैं, फूलों को मिलाते हैं तो क्या बनता है बच्चों बताइएगा। पौधा, बाग, गुलदस्ता या कली। ओके, ऑप्शन को रीड जरूर कर लें, कोई ज़रूरी नहीं सारे आंसर आपने खुद से देने हैं। तो इसका आंसर आ जाएगा गुलदस्ता। नेक्स्ट देखिएगा जुलूस और मार्ग। यस बताइएगा, जो जुलूस है बच्चों वो मार्ग पर चलता है, मार्ग पर ही घूमता है। तो पृथ्वी बताइएगा बच्चों, पृथ्वी किस पर घूमती है? सूर्य पे घूमती है, भ्रमण करती है, कक्षा में घूमती है या अंतरिक्ष में? तो ऑब्वियसली आपका आंसर हो जाएगा बच्चों सी, अपनी कक्षा पे घूमती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, रिलेशन को ध्यान से बनाते चलें बच्चों। संतान माता बताइएगा, और मंगल का क्या आएगा बच्चों। अब देखिए यहाँ थोड़ा सा समझ लीजिएगा, संतान जो है बच्चों वो माता से उत्पन्न होती है, इसी तरह से जो ग्रह हैं बच्चों वो सूर्य से माने जाते हैं। ओके, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों सी, सूर्य। अब पहाड़ी, पहाड़ और घाटी बताइएगा। अब जो ऊंची चीज़ होती है बच्चों देखिएगा, ये पहाड़ की चोटी होगी और ये घाटी गहराई में, तो कैसा रिलेशन हो गया बच्चों इन दोनों का? विपरीत हुआ। तो उजाला का विपरीत क्या बनेगा बताइए? अंधेरा, परछाई, सवेरा या रात। तो उजाला का बताइए बच्चों क्या बनेगा? उजाला का हो जाएगा ऑप्शन ए, अंधेरा। ठीक है, इतनी बात। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं फूल गुलदस्ता। अब देखिए फूल मिलकर गुलदस्ता बना रहे हैं, तो खिलाड़ी मिलकर क्या बनाएंगे बच्चों बताइए? खेल, कप्तान, मैदान, टीम। तो ऑब्वियसली आपका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि टीम बनाएंगे। अब बच्चों हम टाइप नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। ओके, दो टाइप आपने अच्छे से कर लिए, बहुत अच्छे से आपके रिस्पॉन्सेज आए हैं। चलिए टाइप नंबर थ्री देखते हैं बच्चों।
इसमें देखिएगा दो दो वर्ड आपके यहाँ पे दे रखे हैं, नीचे से भी आपने पेयर में ही इसको सिलेक्ट करना है। ये that clear? तो ये टाइप भी कई बार आ जाती है। तो यहाँ देखिएगा ग्राम और ग्रामीण रिलेशन तो बच्चों हम उसी तरीके से बनाएंगे। गांव में रहने वाले को क्या बोलते हैं? ग्रामीण। अब देखिए रात में रहने वाले को दिन, शहरी में रहने वाले को शहराती, मीठे में रहने वाले को मिठास, लखनऊ में रहने वाले को लखनवी। ऑब्वियसली बच्चों आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। समझ पा रहे हो इस बात को? ये मैंने थोड़ा रीड करके इस तरीके से बताया आपको, ताकि आप जब रिलेशन की बात करें तो इस तरह से आप आंसर छांट सकें इसमें से। ओके, चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा, पुस्तकालय लाइब्रेरियन। यस, धीरे धीरे करके लेवल बढ़ाते चले जाएंगे बच्चों। अब बताइए पुस्तकालय लाइब्रेरियन, पुस्तकालय को कौन संभालता है बच्चों? लाइब्रेरियन संभालता है। तो यहाँ बताइए स्कूल को कौन संभालता है? शिक्षक। शिक्षा को स्कूल संभालता है, अध्यापक को छात्र संभालते हैं, कक्षा को अध्यापक संभालते हैं। अब यहाँ थोड़ा सा देखिए बच्चों, आपका ए में और डी में थोड़ा सा कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन हो सकता है। अब जो बच्चों लाइब्रेरी होती है वो मान लीजिए कोई भी, चाहे स्कूल हो चाहे कॉलेज हो, उसका एक पोर्शन होता है और उस पोर्शन में लाइब्रेरियन जो है उसको सारे को हैंडल करता है। इसी तरह से पूरा जैसे स्कूल की अगर हम बात करें तो उसमें से जो क्लास होती है बच्चों वो एक छोटा पोर्शन है और उसको कौन हैंडल करता है? अध्यापक। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बच्चों आपका डी। ये डेट क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं बिल्ली और चूहे की कैसी रिलेशन बच्चों मानी जाएगी? तो विपरीत का है बच्चों इनका, देखिए दोनों के किस्म दुश्मनी है। तो शेर और भेड़, गाया गाय और चूहा, सांप और नेवला, चिड़िया और कबूतर। तो बताइएगा इसमें ऑप्शन सी आ जाएगा। ओके, देखते ही आंसर आ रहा है आपका। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, बताइएगा चौक और ब्लैक बोर्ड क्या रिलेशन है बच्चों? यस, देखिए ब्लैक बोर्ड है, इस पे चौक से हम लिखते हैं। क्लियर है? तो बताइएगा नीचे से ऑप्शन कौन सा बनेगा? टाइप और रंग, स्याही दवात, स्याही और कागज़, पेन और डायरी। ऑब्वियसली पेन से हम बच्चों डायरी पे लिखते हैं, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं लेखक और कवि। यस, बताइएगा। अब जो बच्चों लेखक है और जो कवि है, कवि तो कविता की रचना करता है, तो गद और पद, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है इतना। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं न्यायालय और न्याय। यस, न्यायालय में तो बच्चों न्याय मिलता है। ओके, तो जेल में कैदी मिलते हैं, संकेत में यातायात और अस्पताल में उपचार होता है, महाविद्यालय में पढ़ाई होती है। बताइएगा ऑप्शन बड़े नज़दीकी हैं। तो यहाँ देखिएगा इसका मतलब क्या है, न्यायालय के लिए हम, न्याय के लिए हम न्यायालय में जाते हैं, तो उपचार के लिए हम अस्पताल में जाते हैं। तो इसका ऑप्शन होगा बच्चों सी। ओके, नेक्स्ट देखिएगा बच्चों ऊंचाई और गहराई। ऊंचाई और गहराई कैसा संबंध बच्चों? विपरीत। तो दृष्ट स्वभाव, सिकुड़ना फैलना, धोखा स्वाभिमान, भागना कूदना। यस, सिकुड़ना और फैलना, तो विपरीत संबंध है बच्चों, डी ऑप्शन, बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, यस बताइएगा निगलना और चबाना।
यस, चबाने का मतलब है कि छोटे छोटे टुकड़े करके चबा रहे हो आप, निगलना मतलब क्या उसको इकट्ठा निकल जाते हो। तो रिलेशन बनाते चलें ज़रा ध्यान से। अब बताइए, गटकना और पीना, चुस्की और पेयजल, चाटना और जीभ, चूसनी और बिस्किट, बताइएगा। तो ऑब्वियसली है बच्चों देखिए गटकना और पीना, पीना मतलब थोड़ा थोड़ा पानी पीना होता है, गटकना एकदम से, क्लियर है। वैसे चबाना थोड़ा थोड़ा करके खाने को चबाते हो, निगलना मतलब एकदम से, ठीक है। अब टूथपेस्ट और ब्रश बताइए, ब्रश पे हम टूथपेस्ट को यूज करते हैं बच्चों, ओके। तो पाँव, जूता, स्याही, कलम, बस घूमना, सेकंड मन। तो टूथपेस्ट को हम ब्रश पे लगाते हैं तो स्याही को बच्चों किस में आए, कलम पे, तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, फूल माला, बताइएगा, फूल माला, ओके। देखिए फूल मिलकर माला बनाते हैं तो कंबल, जाड़ा, छतरी, वर्षा, ईंट, घर, तो इसलिए आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, ईंट से, ईंटों से मिलकर घर बनता है, ओके। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों टाइप नंबर फोर। अब इसमें क्या बच्चों सेंटेंस टाइप में जाएगा आपके पास, ठीक है, लेकिन रिलेशन हमने उसी तरीके से देनी है। तो प्रवेश द्वार और निकास द्वार, यानी कि जो हमारा एंट्री और एग्जिट है, तो कैसे रिलेशन दोनों के विपरीत है। तो उसी तरीके से बच्चों निष्ठा का संबंध किसके साथ है, तो यहाँ से आप एक चीज़ तो समझ गए थे इनका विपरीत संबंध है। तो बेईमानी का जो विपरीतार्थक होता है वो क्या होता है बच्चों, ईमानदारी, झूठ का सच। अब दो ऑप्शन बचे हैं, एक धोखा और एक अधीनता। अधीनता का मतलब होता है गुलामी, तो इसका स्वाधीनता बन जाएगा। तो निष्ठा का मतलब क्या होता है बच्चों, धोखा, ठीक है, इतनी बात तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ थोड़ा सा कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन हो जाता है। नेक्स्ट अब जो वृत्त का परिधि के साथ जो संबंध है वही संबंध वर्ग का किसके साथ है। अब देखिए ये वृत्त है, इस बाउंड्री को बच्चों हम परिधि बोलते हैं, तो उसी तरीके से जो वर्ग होता है उसकी बाउंड्री को क्या बोला जाता है, ऑब्वियसली बच्चों परिमाप बोला जाता है, पैरामीटर बोलते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। Is that clear. Next देखो बच्चों, सेना और सैनिक का जो संबंध है वही संबंध आकाश गंगा का और किसके साथ है। अब देखो बच्चों आकाश गंगा में ग्रह भी हैं, उपग्रह भी हैं, तारे भी हैं और उल्काएँ भी हैं, सारा कुछ है, लेकिन आप यहाँ से देखिएगा रिलेशन क्या है। तो सैनिकों की जो संख्या होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब सेना में तो ऑफिसर भी होते हैं बच्चों, ठीक है ना, ऑफिसर भी होंगे, दूसरी भी आएंगे रैंक्स, लेकिन सैनिकों की संख्या ज़्यादा होती है। उसी तरह से जो आकाश गंगा है उसमें बच्चों तारों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिएगा राष्ट्र का ध्वज के साथ जो संबंध है वही संबंध स्कूल का किसके साथ है। अब देखिए राष्ट्र ध्वज यानी कि जो हमारा फ्लैग होता है वो किसी भी नेशन की जो है बच्चों पहचान होता है। अब इसी तरह से स्कूल की पहचान क्या होगा, विद्यार्थी, हेडमास्टर, यूनिफॉर्म और परीक्षाफल। ऑब्वियसली बच्चों हम यूनिफॉर्म से पहचान जाते हैं भी कौन से स्कूल के बच्चे हैं। ओके, देखिएगा नेक्स्ट है बच्चों बेंच का फर्नीचर। अब बताइएगा फर्नीचर में तो बहुत चीज़ें आती हैं ना बच्चों, तो उसमें से बेंच एक पार्ट है। उसी तरह से उपन्यास का क्या आएगा बताइएगा बच्चों, तो कथानक, लेखक, पुस्तक और छापाखाना बताइए।
अब जो उपन्यास है बच्चों वो बुक का एक रूप है, बुक्स तो बहुत सी हैं, तो ऑप्शन है बच्चों डी। तो मुझे उम्मीद है कि बच्चों ये क्लास आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। सो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा and press the bell icon and thanks for watching this video.